पीज ब्राजिल के पूर्व राष्टपती को ब्रश्टा चार के एक मामले में 9 साल की सजा सुनाए गई उन्हें ब्रश्टा चार और मनी लॉंडरिंग के एक मामले में दोशी पाए गया जो आरोप उन पर साल 2010 में लगे थे जब वो सांसत थे मामला सामने आने के करीब 13 साल बाद ब्राजिल के पूर्व राष्टपती फर्नांदो कॉलर्डी मेलो को 8 साल 10 महीने की सजा सुनाए गई असल में उन पर एक कंपनी से 40 लाख डॉलर यानी भारती रुपेव में करीब 32 करोड की रिश्वत लेने का आरोप तब लगा था जब वो साल 2010 से 2014 तक सांसत थे और उस वक्ट भी उनकी सरकार पर भच्चाचार के गंभीर आरोप लगे थे मिड़े मील खाने के बाद उन बच्चों को पेट दर्द और उल्टी की शिकायत होने लगी जिसके बाद उन्हें तुरंट एमबुलेंस से अस्पताल ले जाए गया उसमें डवा मिलाए गई थी जिसकी वज़े से बच्चे बीमार पड़ गए बताया गया कि एक NGO की ओर से बच्चों को खाना खिला गया था महीं शिकायत मिलने के बाद पुलिस मामले की चांच में जुट गई उदर अमेरिका को डिफॉल्टर होने से बचाने के लिए वहां की संसत के निचले सदन ने डेट सीलिंग बिल पास कर दिया इससे अमेरिका एक जनवरी दोजार पच्चीस तक बाजार से बिना किसी दिक्कत के पैसा उठा सकेगा हालनकी अमेरिका को आर्थिक संकट से दूर रखने का बस पहला ही पड़ाव है लेकिन खत्रा भी टेला नहीं है क्योंकि सोमवार से पहले इस बिल को कानून की शक्र लेनी होगी क्योंकि 5 जून वो तारीख है जब उसके खजाने में इतना पैसा ही नहीं बचेगा दुनिया की सबसे बड़ी अर्थविवस्ता अमेरिका पर 31,40,000 करोड डॉलर यानि भारते रुकों में लगभग 2,500,000 करोड रुपे का कर्ज है और अगर इतना पैसा डूबा तो पूरी दुनिया डूब जाएगी अमेरिका के पास वक्त बेहत कम है और सेनेट में एक सांसत भी बिलको लटका सकता है इस बीच अमेरिका और चीन के बीच तनाव का असर सिंगपोर में होने वाली उन्चास देशों की एशिया सुरक्षा बैठक पर पढ़ सकता है क्योंकि चीन ने इस बैठक में अमेरिकी सुरक्षा मंत्री से मिलने से इंकार कर दिया जिसका सीधा सा मतलब है कि चीन अमेरिका को फूटी आख से भी देखना नहीं पसंद कर रहा एशिया सुरक्षा बैठक में उन्चास देशों के प्रतंदी शामिल होंगे लेकिन अब जब चीन ने इस बैठक से पहले ही अमेरिका को अपने इरादे साफ कर दिये तो इस बात की आशंका जताय जा रहे है कि अमेरिका भी इस बैठक में चीन को गहरने की तयारी कर सकता है पश्चिमी मीडिया के मताबिक इस बैठक में युक्रेन, जंग, चीन और ताइवान के बीच तनाव का मुद्दा सबसे टॉप पर रहेगा इतना है नहीं, दक्षन चीन सागर में चीन की बढ़ती दादागिरी का भी मुद्दा बैठक में उठ सकता है पताय जा रहा है कि इसलिए चीन अभी से आग बबूला उठाय इधर अमेरिका के दोरे पर गए रहूल गांधी ने अपनी संसत सदस्ता जाने का मुद्दा उठाया उन्होंने स्टैन्फर्ड उनिवर्स्टी में चातरों से बात करते हुए ये बयान दिया रहूल गांधी करीब एक हफते के लिए अमेरिका के दोरे पर है जहां पहले उन्होंने भारत जोडो यात्रा पर बात किया और फिर मानहानी केस की वज़े से अपनी संसत सदस्ता जाने का बुद्दा उठाया स्टैन्फर्ड उनिवर्स्टी में चातरों से बात करते हुए रहूल ने जैसे ही ये बयान दिया बीजेपी बढ़क गई स्टैन्फर्ड उनिवर्स्टी में राहूल को जब बोलने के लिए बुलाया गया तो उन्हें पूर्व संसत कहकर संभूधित किया गया राहूल ने इसी बात का जिक्र करते हुए बयान दिया पी-म के सरनेम के मामले में राहूल पर मानहानी केस चला जिसमें सजा सुनाई जाने के बाद उनकी संसत सदस्ता चली गई थी